आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है, विद्युत हीटर की कुंडली बनी होती है, चार ऑप्शन गिवन है, सिल्वर की, नाइक्रोम की, टंगस्टन की, लोहे की। तो हमें ये बताना है विद्युत हीटर की कुंडली हमारी किस चीज़ की बनी होती है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन आंसर होगा हमारा नाइक्रोम की। तो और बाकी तीन ऑप्शन हमारे रॉन्ग होंगे। तो एक्चुअली क्या होता है कि जो भी हमारा जो है हीटर, विद्युत हीटर हमारा क्या होता है, एक हीटिंग इफेक्ट हमारा जो है मटेरियल होता है। हीटिंग इफेक्ट हमारा एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उपकरण होता है। हम बोल सकते हैं कि हमारा उष्मीय प्रभाव पे काम करने वाला हमारा जो है एक विद्युत हीटर हमारा एक उपकरण होता है, जिससे हम क्या करते हैं यहाँ पे उष्मीय ऊर्जा लेके हम उसका यूटिलाइज करते हैं, रूम को जो है गर्म करने, ठंडियों में, इन सब चीज़ों के लिए यूज किया जाता है। तो अब यहाँ पे हीटिंग इफेक्ट अगर हमें अच्छा चाहिए तो जितने भी हमारे हीटिंग इफेक्ट, जितने भी उष्मीय प्रभाव वाले हमारे जो है उपकरण होते हैं, सारे के सारे में जो है हमारा नाइक्रोम का जो है वायर यूज किया जाता है, नाइक्रोम का मटेरियल यूज किया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है? नाइक्रोम का मटेरियल यूज करने के पीछे पर्पज क्या होता है, हम ये देखते हैं। एक्चुअली क्या होता है, जो नाइक्रोम होता है, ओके, जो नाइक्रोम होता है ये हमारा दो पदार्थ से, दो अलग-अलग मटेरियलों को मिला के बनता है। नाइक्रोम क्या होता है हमारा, इसमें जो है, इसमें हमारा 80% क्या होता है, यहाँ पे 80% जो है, 80% हमारा जो है यहाँ पे निकल होता है। 80% हमारा यहाँ पे क्या होता है, 80% हमारा जो है निकल होता है। और हमारा जो है क्या होता है, 20% हमारा क्या होता है, यहाँ पे 80% निकल होता है, 20% हमारा क्या होता है, क्रोमियम होता है। ओके, क्या होता है, क्रोमियम होता है। तो इन दोनों मटेरियल को मिला के हम क्या करते हैं, नाइक्रोम का जो है मटेरियल बनाते हैं, जिसमें 80% हमारा निकल होता है और 20% क्रोमियम होता है। तो इससे क्या होता है कि इससे हमारा ये फायदा होता है कि हमारा जो है इसका जो है हमारा जो है रेजिस्टेंस हमारा जो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि हीटिंग इफेक्ट के लिए यूज करना है तो हमें उष्मीय ऊर्जा की हानि अधिक से अधिक होनी चाहिए। एच इक्वल टू क्या होता है, I square into R into T के बराबर होता है। तो यहाँ पे हमारा जो है ये एच हमारा उष्मीय ऊर्जा है, तो I square R into T है, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस हाई होगा तभी तो हमारी उष्मीय ऊर्जा हाई होगी। तो नाइक्रोम का जो हमारा मटेरियल होता है इसका रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता है। और यहाँ पे एक दूसरा बेनिफिट क्या होता है, एक तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है और दूसरा बेनिफिट ये होता है कि जैसे ही नाइक्रोम का जैसे हम एक बार इसको यूज करते हैं उसमें क्या होता है कि हमारी एक क्रोमियम ऑक्साइड की हमारी परत जम जाती है। किसकी परत जम जाती है हमारी, क्रोमियम, क्रोमियम, क्रोमियम ऑक्साइड की हमारी जो है ऑक्साइड की हमारी जो है यहाँ पे परत जम जाती है। क्रोमियम ऑक्साइड की हमारी जो है परत जम जाने की वजह से, परत जम जाने की वजह से हमारा जो है ये फिर जलता नहीं है, हमारा ये मटेरियल न जलता नहीं है, सिर्फ हीटिंग इफेक्ट देता रहता है। तो जलने का ये मतलब ये बहुत सारे मटेरियल होते हैं जल के जो है ब्रेक डाउन हो जाते हैं, टूट जाते हैं। तो परत जम जाने, परत जम जाने से क्या होता है, परत जम जाने की वजह से, परत जम जाने के कारण जो है हमारा जो है ये ब्रेकडाउन नहीं होता है, या हम इसको बोल सकते हैं ये टूटता नहीं है, टूटता नहीं है। तो ये दो हमारे जो है बेनिफिट होते हैं नाइक्रोम का तार यूज करने के लिए, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से बहुत ज़्यादा उसमें ऊर्जा की रूप में ऊर्जा की हानि होती है और हमें बहुत ज़्यादा उसमें ऊर्जा मिलती रहती है। और यहाँ पे क्रोमियम ऑक्साइड की परत जम जाने की वजह से इसका जो है मजबूती हमारी बढ़ जाती है, टूटता नहीं है। तो यही दो रीजन होता है नाइक्रोम का मटेरियल यूज करने का। तो इसलिए इस क्वेश्चन के लिए सेकंड ऑप्शन हमारा क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। तो यहाँ से हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।